तो आप ये ajay mishra जो केंद्रीय मंत्री है उसके बेटे की जमानत रद्द हुई है, क्या कहेंगे आप?
देखो, सुप्रीम कोर्ट इसको शुरू से मॉनिटरिंग कर रहा है। एसआईटी की जो रिपोर्ट आई उसमें पूर्ण रूप से इनको दोषी ठहराया गया। उत्तर प्रदेश सरकार ने पक्षपात करा और इसीलिए उसकी जमानत हुई। सही दस्तावेज कोर्ट में नहीं दिए, दस्तावेज के अभाव में ही उसकी बेल हुई। सुप्रीम कोर्ट ने इसको फिर देखा और संज्ञान लिया, उसमें खामियां पाई और आज उनकी जो बेल थी, जो जमानत थी, वो खारिज करी। एक हफ्ते में उनको दोबारा सरेंडर करने की बात कही। तो ये किसानों की आधी जीत मानी जाती है। अपना पक्ष, हम भी अपना पक्ष रखेंगे। हमने कोर्ट में कहा कि फिजिकल सुनवाई हो, पूर्ण रूप से उनको बुला के सबकी बातें सुनी जाए। अब उम्मीद है कि दोबारा से हाई कोर्ट सब लोगों को बुलवा के बातें सुनेगा। हम भी अपने एडवोकेट के माध्यम से अपनी बात वहाँ पे कहेंगे,
किसानों की पूरी जीत कब होगी?
अपनी बात रखेंगे। वो तो कोर्ट का मैटर है, कब होगा, क्या होगा, नहीं होगा, वो आने वाले टाइम का कोर्ट का मैटर है वो।
अच्छा, आपकी मांग क्या है? मंत्री अभी भी पद पर
देखो, मंत्री ये है कि सबकी सुनवाई हो और जो भी फिर कोर्ट का फैसला हो। जिस तरह से जंगी अपराध ये हुआ है, सब लोगों ने देखा है, इससे जो घटित काम है वो हो नहीं सकता कोई भी। ये तो पिक्चरों में देखते हैं इस तरह का, तो रियल स्टोरी ये पहली इस तरह की दिखेगी। इसमें न्याय मिलना चाहिए पीड़ित पक्ष को, न्याय मिल।
ashish mishra को अभी भी पद से नहीं हटाया गया।
वो हमारी पूरी डिमांड रहेगी कि अजय टेनी को पद से हटाया जाए और जब तक वो पद पर बने रहेंगे उसका पूरा लाभ इस केस में ये लेते रहेंगे।
अच्छा, जब ये मामला हुआ उस समय आप वहाँ पहुँचे थे, कुछ सरकार से और बात हुई थी,
जो सरकार से समझौता हुआ था उसमें जो मुआवजा था वो सरकार ने दे दिया था। इनके खिलाफ मुकदमा हुआ था, अजय टेनी के खिलाफ भी मुकदमा है, वो गिरफ्तार नहीं हुए। जो घायल हैं उनको मुआवजा देने की बात थी, घायलों को मुआवजा नहीं मिला और सरकारी नौकरी नहीं मिली। पीड़ित जो परिवार है, जो पांच लोग हैं, उनको नौकरी नहीं मिली। ये उत्तर प्रदेश सरकार से अभी सवाल रह रहे हैं हमारे।
तो आप कब जा रहे हैं वहाँ?
हम चौबीस तारीख में चले जाएंगे, चौबीस की रात तक वहाँ पहुँचेंगे। पच्चीस तारीख में उनके परिवारों से मिलेंगे और सब लोग एक ज्वाइंट मीटिंग करके और आगे की पूरी रणनीति इस पर बनाएंगे। सरकार से किन किन लोगों को बात करनी है, वे सरकार से बात करेंगे, अधिकारियों से बातचीत करेंगे, उनके परिवारों से बात करेंगे और इस केस को आगे कैसे लेके जाएंगे वो एक पूर्ण रूप से संयुक्त एक कमेटी उसकी बनवाएंगे।
अच्छा lakhimpur kheri में एक और घटना हुई है रात जो सदर विधायक की गाड़ी ने दो सगे भाइयों को कुचला है, उनकी मौत हो गई।
अब वो क्या हुआ होगा, वो तो क्योंकि गाड़ी से एक्सीडेंट है तो वो किस तरह से हुआ होगा वो तो वहाँ के टाइम पे ही बता सकता है, जो वहाँ पर लोग होंगे वही उस पर बता सकते हैं।
ठीक।